As we continue to draw closer, जैसे जैसे हम उनके पास पहुंच रहे थे, अगेन देखिए आया ड्रॉ क्लोजर, जैसे जैसे हम उनके पास पहुंच रहे थे, they would explode into action speeding directly towards us. जैसे जैसे हम उनके निकट पहुंचे थे, they would explode into action, फूट पड़ना, एकदम बहुत हरकत में आ जाते थे। बम क्या होता है? एक्सप्लोड होता है, उसी से शब्द बना एक्सप्लोजन। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, जनसंख्या का फूटना, अर्थात भारी वृद्धि जनसंख्या में। The population has exploded in India, बहुत ज़्यादा जनसंख्या में वृद्धि हुई है। और and that bomb has exploded hurting the policeman, वो जो बम है वह फूट गया है जिससे पुलिसमैन को चोट पहुंची है। सो टू एक्सप्लोड, तो यहाँ क्या होता था? एक्सप्लोड इनटू एक्शन, एकदम एक्शन में आ जाते थे वो कुत्ते, बहुत बुरी तरह हलचल करते थे। जैसे जैसे हम उनके पास पहुंचते थे वो हम पे नज़र गड़ाते थे तेज, fix their fix us in their sight, अपनी नज़र नज़र गड़ाते थे। और फिर जैसे हम as we continue to draw closer they would explode into action speeding directly towards us, और हमारे पीछे दौड़ते थे। आप हम लोग जब जाते हैं, आप लोग जब जाते हैं एक शहर से दूसरे शहर, या कई बार शहर के अंदर ही तेज़ी से कार चलाते हुए, स्कूटर चलाते हुए, अचानक पीछे से कुत्तों का झुंड आप पे हमला करता हुआ लगता है, पीछे से तेज़ी से आता हुआ, या सामने देख रहे हैं वो और आपने उनको देखा, वो आंख उसने गड़ाई, आपने भी देखा थोड़ा, और अनदेखा करते हुए आप चले जा रहे हैं, तो अचानक आप पाएंगे कि एक कुत्तों का झुंड आप पर टूट पड़ने के लिए दौड़ा तेज़ी से। They exploded into action those dogs and try to jump on you. बस ऐसे ही कुछ यहाँ भी हुआ और हो रहा था। पर यहाँ पे कौन से कुत्ते थे? मैस्टिफ, बहुत ऊंचे पूरे तगड़े टिबेटन कुत्ते, काले रंग के। Like a bullet from a gun and nearly as fast, और वो इतनी तेज़ी से भागते थे मानो बंदूक की गोली हो, और उसके साथ ही साथ उतनी ही तेज़ी से भागते थे। They would come like a bullet, अचानक तेजी से, जैसे बंदूक से गोली अचानक निकलती है, ऐसी ये मैस्टिफ डॉग अचानक दौड़ना शुरू करते थे और हम पर एक तरीके से हमला करने की कोशिश करते थे, जैसे कि बंदूक की गोली जिस गति से चलती है उसी गति से मानो ये लोग आ रहे हैं। These shaggy monsters, shaggy मतलब चितकबरा झरबेरा बाल, ज़्यादा साफ नहीं दिख रहे थे।
मॉन्स्टर मतलब राक्षस, बहुत भयंकर कुत्ते थे ये। मैस्टिफ जो होते हैं बहुत बड़े बड़े मजबूत ताकतवर, दिखने में भी बड़े क्रूएल और काला तो रंग, तो इसलिए यहाँ लेखक ने उनके लिए मॉन्स्टर शब्द का उपयोग किया है। These shaggy monsters blacker than the darkest night, इतने काले कि जो सबसे ज़्यादा अंधेरी, सबसे ज़्यादा अंधेरी रात से भी ज़्यादा काले। Usually wore bright red collars and barked furiously with massive jaws. ये जो मैस्टिफ थे जिनका रंग इतना काला था कि अंधेरे से अंधेरा भी का कालापन भी इनके सामने फीका पड़े, इनके कालेपन के सामने। वो लोग क्या कहते, they wore bright red collars, उनके यहाँ पे एक ब्राइट काले रंग का कॉलर यहाँ रहता था, पहने रहते थे, पट्टा, कॉलर यानी पट्टा। And barked furiously, to bark मतलब भौंकना, that dog is barking furiously मतलब भयानक तरीके से। Why are you furious at me, तुम मुझ पर इतना गुस्सा क्यों हो? भयंकर गुस्से के साथ ये कुत्ते भौंकते थे। विथ मैसिव जॉज, और जॉ माने जबड़ा, नीचे का हिस्सा जॉ, मैसिव जॉ का इतना बड़ा जबड़ा था, उसको खोल के वो जोर जोर से भौंके। एक तो काला रंग, फिर ऊपर से उनकी स्पीड, और फिर झुंड, और अचानक कूदने की की जो हरकत उनकी थी बड़ी भयावह थी। मैंने I had told you right at the beginning that in this story you will learn about the difficulties that the travelers faced while in journey. This was one of the major difficulties, the mastiff dogs attacking them every now and then. And so the mastiff were there, big jaws, very solidly built, absolutely black in color and running like a bullet, chasing them away. They were completely fearless of our vehicle, shooting straight into our path. वो लोग हमारे गाड़ी की स्पीड से या हमारी गाड़ी के, के टकराने से उनका कोई डर नहीं था, वो सीधा कूद के सड़क पे आ जाएं। Shooting straight into our path, हमारे सीधा मार्ग में आ जाएं, हमारे रास्ते में आ जाते थे। Causing Satan to brake and swerve. और परिणाम क्या होता था, एक एक मैस्टिफ यहाँ से कूदा, एक मैस्टिफ यहाँ से कूदा, चार वहाँ से आ रहे हैं, तो जो टेसन था, जो ड्राइवर था, गाड़ी चला रहा था, उसे बार बार गाड़ी को क्या करना पड़ता था, ब्रेक लगाना पड़ता था और स्वर्व करना। टू स्वर्व करना मतलब मैनूवर करना। आपने ऊपर पढ़ा पहले मैनूवर शब्द, स्वर्व करना मतलब रास्ता बनाना। He swerved his way.
तो उसने रास्ता बनाया, बार बार उसको एक करना पड़ रहा था। अब यहाँ देखिए ब्रेक की स्पेलिंग, यहाँ पर भी हम लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं। टू ब्रेक माने तोड़ना, और उसका उच्चारण है टू ब्रेक, ब्रेक तोड़ना, बी आर ई ए के। और कार और स्कूटर में जो आप गाड़ी रोकने के लिए जब पैर दबाते हो या हाथ से साइकिल के, तो वो क्या कहलाता है? ब्रेक नहीं है, वो है brake, B R A K E. Brake मतलब वो चीज जिससे गाड़ी की गति को रोका जा सके। You apply brake, you don't apply brake. और स्पेलिंग में दोनों में अंतर देख लीजिए, ये है B R A के ई। सो जब तब उस कॉज मतलब कारण बनना, जब तब मैस्टिफ का रोड में आ जाना, मैस्टिफ का हमला करना, मैस्टिफ का जब तब बहुत तेज़ी से हमारे मार्ग में खड़े हो जाना, इसके कारण जो स्टेशन ड्राइवर था उसे जब तब गाड़ी को मोड़ना पड़ रहा था, जब तब गाड़ी पर ब्रेक लगाना पड़ रहा था, और ये सब जानवर ब्रेक लगाने और गाड़ी को मैन्यूवर करने का कारण बन गए थे। बड़ी दिक्कत हो रही थी। मतलब इन मैस्टिफ के साथ दिक्कत यहीं ख़त्म नहीं हो रही थी, इनके हमले तो हो ही रहे थे, हमारी गाड़ी भी चल रही थी, लेकिन the dogs would chase us, हमारा पीछा कर रहे थे। तो चेज मतलब पीछा करना। The police chase the thief, police ने चोर का पीछा किया। पीछा करना किनके द्वारा? डॉग्स के द्वारा। Mastiffs were chasing whom? Chasing these people in the car. And chasing how much? वो पीछा करते करते 100 मीटर तक दौड़ा रहे थे। Chase for 100 meters or so before easing off, having seen us off the property. अब देखिए, ऑफ के यहाँ दो शब्द हैं, एक तो ओ डबल एफ ऑफ और एक है ओ एफ ऑफ। आपने ओ एफ का अर्थ जाना, का के की, बुक ऑफ राम, राम की किताब, house of lords, house of king, राजा का मकान। लेकिन यहाँ पे ओ डबल एफ ऑफ है। ऑफ का मतलब क्या होता है? किसी भी तरह का सेपरेशन, किसी भी तरह से अलग होने के लिए हम हमेशा ऑफ कहते हैं। Then I saw him off, फिर मैंने उसे विदाई दे दी। विदाई में क्या होता है? अलग होते हैं ना। तो ये सेपरेशन जब भी हो उसमें हम सामान्यतः ओ डबल एफ ऑफ लगा के बता सकते हैं। यहाँ पर कैसे उपयोग हुआ है? एक तो मैंने बताया I saw him off, यहाँ पर क्या, having seen off the prop, before easing off, having seen us off the property, before easing off. Ease होना मतलब आराम में होना, इससे पहले कि वो आराम, आराम, और उसके बाद फिर हमको करीब 100 मीटर तक दौड़ाते थे और उसके बाद फिर वो आराम से खड़े हो जाते थे। आप देखते हैं कुत्ते भी ऐसे ही करते हैं। ये नॉर्मली डॉग की जो प्रजाति है, डॉग फैमिली का नेचर है कि वो लोग पीछा करते हैं, और कई बार कुत्ते 5 मीटर पीछा करते हैं, कई बार 50 मीटर तक दौड़ा देते हैं, और कई बार तो इसके कारण एक्सीडेंट हो जाते हैं। और यहाँ तो मैस्टिफ डॉग की बात हो रही है, which were wild dogs, which were huge dogs, which were dogs very stockily built of Tibetan origin and which were deep black in color with big jaws. ऐसे डॉग को देख के तो ये दोनों वैसे ही डर रहे थे और इनको दौड़ा दिया जाता था। तो the dogs would ease off only after seeing them off the property. Property का अर्थ क्या हुआ? किनकी प्रॉपर्टी? कुत्ते की प्रॉपर्टी या टेंट में जो नोमैड रह रहे थे उनकी प्रॉपर्टी? नहीं, इनकी कोई प्रॉपर्टी नहीं थी। पर प्रॉपर्टी मतलब उनका क्षेत्र, दायरा। हर कुत्ते का एक दायरा होता है, आप देखेंगे एक क्षेत्र होता है, टेरिटरी होती है। दूसरे कुत्ते उसमें आ जाएं तो उस टेरिटरी के कुत्ते उसको परेशान करते हैं और फिर दोनों में के झगड़ा होता है, कई बार आप देखेंगे। तो प्रॉपर्टी का अर्थ यहाँ है दायरा, the sphere of influence, प्रभाव का क्षेत्र। इतने क्षेत्र में उनका प्रभाव रहता है, sphere of influence. So having seen us off the property, property से हमको जब तक अपने क्षेत्र के दायरे से दूर ना कर दें तब तक वो हमें हमारा पीछा करते थे, सौ सौ मीटर तक पीछा करते थे, यानी उनका दायरा कई बार सौ सौ मीटर का होता था। और उसके बाद फिर वो राहत या आराम करते थे, ईज ऑफ, थोड़ा स्लो हो जाते थे। टू ईज ऑफ मतलब स्लो हो जाना। कुत्ते बहुत तेज़ी से दौड़ते हुए आते हैं और फिर उसके बाद वो शांत हो जाते हैं, ठंडे पड़ जाते हैं। यही हाल मैस्टिफ का था। So try to enjoy this beautiful description. ये जो इतना सुंदर वर्णन किया है उस घटना का कि कैसे कुत्ते परेशान कर रहे थे और कैसे वो पहाड़ियों पे चढ़ रहे थे, उसका आनंद लीजिए। The journey is very interesting and try to understand how each incident is so beautifully expressed. ये समझने की कोशिश करिए कि हर एक घटना को कितनी सुंदरता से लेखक ने लिखा है।
हमारे सामने बिल्कुल जीवंत दृश्य मानो आ रहा है। We feel as if we are a part of this journey. ऐसा लग रहा है मानो हम इस जर्नी की, इस यात्रा के एक अंग हो गए। इतना बढ़िया विवरण है, इतना बढ़िया एक्सप्रेशन है। So you have to learn the art of such expressions. आपको इसकी कला को सीखना है, ऐसे अभिव्यक्ति की कला को सीखना है। यही इस आर्टिकल का उद्देश्य है। And so now we move further. The animals chasing almost 100 meters off the property. Off मतलब प्रॉपर्टी से अलग, ईजिंग ऑफ मतलब आराम करने लगना, रुक जाना, शांत हो जाना। Having seen us off the property, अपने प्रभाव क्षेत्र से हमको जब दूर देखते थे तो वो शांत हो जाते थे, क्योंकि हम तो तेजी से चले जा रहे हैं कार में, वी आर स्पीडिंग। तो जैसे ही उनकी टेरिटरी में आते थे वो भौंकना शुरू करते थे मैस्टिफ, और उनकी टेरिटरी जहाँ पार होती थी वहाँ तक हमको दौड़ा देते थे, और जैसे ही हम टेरिटरी पार किए शांत हो जाते। It wasn't difficult to understand why ferocious Tibetan Mastiff became popular in China's imperial court. अब हमें समझ में आया, देखिए लिखा क्या है, it was not difficult to understand. इसका मतलब क्या हुआ, अब हमें समझ में आया, यही इसका शाब्दिक अर्थ होगा। It was not difficult to understand, अब हमें समझ में आया कि क्यों ये फिरोशस भयंकर, फिरोशस बहुत खतरनाक, भयंकर टिबेटन मैस्टिफ को चाइना के जो राजा लोग थे, सम्राट लोग थे, वो क्यों लोग, क्यों इन्हें अपने पास रखते थे, क्यों ये मैस्टिफ उनके दरबार में इतने पॉपुलर हुए, क्यों राजा के दरबार में मैस्टिफ को बहुत स्थान दिया गया, क्योंकि ये हंटिंग डॉग थी। टू हंट माने शिकार करना, हंटिंग डॉग्स थे, और हंटिंग डॉग के रूप में चीन के राजाओं के दरबार में राजाओं ने इसकी हंटिंग डॉग के रूप में इसकी बहुत क्वालिटी देखते हुए इसे अच्छी संख्या में अपने यहाँ पाला था। They became very popular. Popular मतलब प्रसिद्ध नहीं, Amitabh Bachchan is a very popular actor, तो मैस्टिफ बिकेम पॉपुलर का अर्थ ये नहीं, पॉपुलर का अर्थ यहाँ है, अ, जन पीपल से, लोगों के बीच में क्यों इतना वो, अ, पाया जाने लगा, क्यों राजाओं के दरबार में मैस्टिफ को इतना स्थान दिया गया कि बहुत सारे मैस्टिफ राजाओं के दरबार में से जुड़ गए एज हंटिंग डॉग्स, शिकारी कुत्ते के रूप में। तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं, it wasn't difficult to understand. अब हमें समझ में आया कि हमें समझ में नहीं, कोई दिक्कत नहीं हुई अब कि आखिर इन कुत्तों को क्यों चाइना के दरबार में राजा लोग रखते थे।
Brought along the Silk Road in ancient time as tribute from Tibet. अब ये कुत्ते आए कहाँ से थे? देखिए, नैरेटर तो बात कर रहा है उस क्षेत्र की जहाँ रावू से, रावू से निकल के वो माउंट कैलाश की ओर बढ़ रहा है। तिब्बत कहीं और है, वहाँ से दूर है। तो फिर ये कुत्ते आए क्यों? इसीलिए आए, इनकी हंटिंग क्वालिटी को देखकर, इनकी हंटिंग क्वालिटी को देखकर SILK ROAD में, SILK ROAD के माध्यम से चाइनीज लोग इसे तिब्बत से लाए। तिब्बत से गिफ्ट के रूप में, ट्रिब्यूट के रूप में, दान के रूप में, एज ए ट्रिब्यूट, गिफ्ट, उपहार। वहाँ उपहार के रूप में तिब्बत में इन कुत्तों की संख्या बहुत थी। तो वहाँ के लोग किसी चीज़ के बदले में चाइनीज लोगों को जो सिल्क रूट में आ जा रहे थे, व्यापार के उद्देश्य से सामान ला रहे थे, ले जा रहे थे, कुछ सामान उनको तिब्बतियों को दे दिया जाता था और उसके बदले ये लोग मैस्टिफ को दे देते थे। तो mastiff was also use as a kind of barter, विनिमय का उपयोग, विनिमय के काम में भी मैस्टिफ का उपयोग हुआ होगा, या गिफ्ट के रूप में तो था ही, ट्रिब्यूट के रूप में तो था ही, ट्रिब्यूट माने गिफ्ट। तो इस प्रकार ये अब आपको पता लग गया कि इन पहाड़ियों पर जो माउंट कैलाश के रास्ते में है, उन पहाड़ियों में तिब्बत के मैस्टिफ कैसे आए, ये अब आप समझ गए। और आने का कारण है सिल्क रूट, जो तिब्बत को कनेक्ट कर रहा था रावू के पेरीफेरी में, रावू के सीमा के आसपास जो तिब्बत को कनेक्ट कर रहा था, वहाँ तिब्बती लोग मैस्टिफ लाते थे। सिल्क रूट में जाने आने वाले चीनी व्यापारी कुछ सामान के एवज में ये कुत्ता रख लेते थे अपने पास, और इस प्रकार चीन के दरबार में, राजाओं के दरबार में कुत्ते भारी संख्या में मिले, पाए गए। By now we could see snow capped mountains gathering on the horizon. Horizon मतलब जो वो जगह जब आप दूर देखते हैं तो वो क्षेत्र जहां पर जमीन और आकाश मिलते हुए दिखाई देते हैं, क्षितिज। होराइजन मतलब क्षितिज। बहुत दूर आप देखेंगे तो एक ऐसा पॉइंट दिखता है जहां पे पृथ्वी और आकाश मिलते हुए दिखते हैं। तो अब ये कहते हैं लेखक कि बहुत दूर अब हमें स्नो कैप्ड माउंटेन दिखाई। कैप मतलब टोपी, उसी से बन गया कैप्ड, टोपी पहनी हुई। किस चीज की टोपी? स्नो की टोपी पहने हुए पहाड़। गैदर मतलब इकट्ठा होना। गैदरिंग ऑन the horizon, अब दूर, बहुत दूर, सुदूर दूर क्षितिज की तरफ अब हमें बर्फीले, बर्फ से ढके हुए पहाड़ दिखाई देने लगे, जिनकी संख्या बढ़ती जा रही थी। जैसे जैसे हम आगे जाते हैं नई नई पहाड़ियाँ दिखने लगती हैं, क्योंकि उतार चढ़ाव है रास्ते में, उस उतार चढ़ाव में पहाड़ियाँ छिपी रहती हैं, धीरे धीरे वो सामने आती हैं जैसे जैसे हम उनके निकट जाते हैं। So gathering on the horizon, वो मानो इकट्ठी हो रही है ऐसा दिख रहा था। We entered a valley where the river was wide. Valley मतलब घाटी। अब हम एक ऐसी घाटी में पहुंचे जहां पे बहुत चौड़ी नदी थी। And mostly clogged with ice, और अधिकतर जगह ये नदी में हमने बर्फ पाया। क्लॉग्ड मतलब बर्फ के टुकड़े हमने बड़े बड़े पाए। Clogged with ice, brilliant white and glittering in the sunshine. और ये जो बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े थे जो नदी में थे, वो बहुत ही सफ़ेद थे, शुद्ध पानी के, शुद्ध पानी के बर्फ, एकदम श्वेत, और सूरज की रोशनी में बहुत चमक रहे थे। अब देखिए, अब दूसरा विवरण यात्रा का। अभी तक मैस्टिफ और नोमैड और वो पहाड़ी चट्टानें, उसका वर्णन था। पहला वर्णन था मैदान का, पाश्चर का, जहाँ पर जंगली हिरण दिखाई देते हैं, वाइल्ड एस दिखाई देता है। दूसरा विवरण आता है मैस्टिफ का, और अब हम तीसरे इंसिडेंट पे आ गए हैं। अब यहाँ पर बर्फ़ दिखाई दे रही है। कैसी बर्फ़? नदी में बर्फ़ के टुकड़े टुकड़े दिखा, क्लॉग्ड, कुछ थोड़ी थोड़ी दूरी पर ऐसे दिखाई दे रहे हैं। The trail hugged its bank, twisting with the meanders. जो ट्रेल जो है, जो रास्ता है, वो बिल्कुल नदी के किनारे किनारे जा रहा था, मानो उसको गले लगा रहा हो। हमारा जो रास्ता था, ट्रेल माने मार्ग, रास्ता, हमारा जो रास्ता था वो बिल्कुल नदी के किनारे किनारे चल रहा था, इतना किनारे कई जगह कि मानो लग रहा था कि वो एक दूसरे को गले मिल रहे हैं। Hugged with trail hugged its bank, twisting with meanders. और ट्विस्ट होना मतलब मुड़ते रहना, twist, the wire is twisted, तार जो है बहुत ज़्यादा मुड़ गया है। स्ट्रेटन द वायर, सीधा करो, the wire is twisted quite a lot. तो जो रास्ता था वो भी बहुत ज़्यादा ट्विस्टेड था। मिएंडर मतलब मोड़ना, meandering. So meandering, the glittering, glinting in the sunshine, the white and glinting, glint मतलब बहुत ज़्यादा चमकना।
The trail hugged its bank, गले लगाना, ट्विस्टिंग विथ मिएंडर्स, मिएंडर मतलब घुमावदार, मेंडरिंग वे मतलब घुमावदार रास्ते। सो ये घुमावदार जो रास्ते थे, as we gradually gained height and the valley sides closed in. To gain height मतलब ऊंचाई पे पहुंचना, टू गेन माने पाना। I gained 500 rupees for my work, मैंने 500 रुपये पाए अपने काम के लिए। एंड गेन हाइट मतलब ऊंचाई पाना। अब जैसे जैसे हम ऊपर पहुंचते जा रहे थे, ग्रेजुअली गेन्ड, ग्रेजुअली मतलब धीरे धीरे, जैसे जैसे, as we gradually gained height and the valley sides closed in, और जो घाटी का जो आ, घाटी का जो ढाल था वो धीरे धीरे ख़त्म हो गया, अर्थात हम फिर एक समतल जगह पे आ गए। कहाँ से? ट्विस्टिंग एंड मेंडरिंग वे, घुमावदार और तोड़ मोड़ वाले रास्ते, जो रास्ता नदी के किनारे किनारे से चल रहा था, ट्रेल जैसा, उसमें अब हम यात्रा कर रहे थे। The turns became sharper. Sharp turn मतलब क्या होता है? शार्प मतलब होता है धारीदार। His mind is very sharp मतलब क्या हुआ? धार जैसा उसका जो दिमाग है, धार जैसा, बहुत तेज, धारदार चाकू बहुत तेज चाकू होता है, उससे बना शार्प, और धारदार दिमाग मतलब बहुत तेज दिमाग। अब यहाँ पे शार्प टर्न मतलब क्या होता है? शार्प टर्न मतलब बहुत ज़्यादा मोड़, ऑलमोस्ट यू टर्न को शार्प टर्न बोलेंगे। कई जगह रोड में आप पाएंगे शार्प टर्न लिखा हुआ किनारे, पीडब्ल्यूडी के बोर्ड में लिखा रहता है शार्प टर्न, मतलब बहुत ज़्यादा मोड़ है इसलिए धीरे चलाएं। So the turn became sharper. अब ऐसी जगह हम आ गए थे जहाँ पे जो मोड़ थे बहुत ज़्यादा मुड़ रहे थे। एंड द राइड बम्पियर, और सड़कें भी ख़राब थी। राइड मतलब यात्रा, motorcycle ride. Pillion rider, pillion rider मतलब क्या होता है? मोटरसाइकिल में या दोपहिए गाड़ी में पीछे बैठने वाला व्यक्ति कहलाता है पिलियन राइडर। एक तो ड्राइवर रहता है और पीछे वाला क्या कहलाता है? Pillion rider. So rider, to ride मतलब चढ़ना, बैठना। As the turn became sharper and the ride bumpier, bump मतलब झटके, जैसे जैसे सड़क और और ज़्यादा घुमावदार होती जा रही थी, बहुत ज़्यादा उसमें यू टर्न थे, और जैसे जैसे सड़क ऊबड़ खाबड़ होती जा रही थी, Tesan now in third gear as we continue to climb. Tesan अब थर्ड गियर पे चला रहा था गाड़ी, क्योंकि हम लगातार चढ़ रहे थे। अर्थात फोर्थ गियर में नॉर्मली गाड़ी चलती है, फिफ्थ गियर में चलती है विदेश में, और ये चूंकि विदेश की कहानी है वहाँ फिफ्थ गियर की बात होगी। यहाँ पे अब थर्ड पे गाड़ी चलाने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि थर्ड गियर में गाड़ी को ज़्यादा हॉर्स पावर मिलता है, ज़्यादा स्पीड, ज़्यादा फोर्स मिलता है, स्पीड नहीं फोर्स। और चढ़ाई में गाड़ी को क्या चाहिए? ऊपर चढ़ने के लिए फोर्स चाहिए, शक्ति चाहिए। तो इसलिए अब ड्राइवर तेसन जो है अब वो गाड़ी को तीसरे गियर में चला रहा है। The track moved away from the icy river, और अब सड़क जो है वो मूव्ड अवे हो गई, दूर चले जाने लगी। किससे? आइसी रिवर से, उस नदी से जिसमें बर्फ के कई जगह टुकड़े मिले थे, उस नदी से अब सड़क दूर की ओर जाने लगी। कितना सुंदर विवरण है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है, आपको लगना चाहिए कि यस, हम भी उस यात्रा के एक हिस्से हैं। कहाँ पे नदी और सड़क गले लगा रहे थे, अब वहाँ पे now the road is moving away. Labouring through steeper slopes that spotted big rock, daubed with patches of bright orange lichen. Beautiful description. Labouring through steeper slope, labour करना, मेहनत करना। स्टीप मतलब तेज ढाल, स्टीपर मतलब और तेज ढाल, बहुत ज़्यादा उसमें चढ़ाव था, चढ़ने में बहुत दिक्कत हो रही थी। स्लोप यानी ढाल, ढाल, slope. The slope was very steep, बहुत ज़्यादा उसमें ढाल थी, अर्थात काफ़ी कुछ सड़क सीधी ऊपर की ओर थी। ऐसी सड़कों पे हम जा रहे थे that sported big rock, और वहाँ पर और चढ़ने में बहुत परिश्रम लग रहा था, गाड़ी को बहुत आवाज़ करती हुई अब चल रही होगी। तीसरे गियर पे थी, फिर दूसरे में लाना पड़ता था। लेबरिंग, परिश्रम करना, लेबर मतलब मेहनत, लेबर माने परिश्रम, और टू लेबर मतलब परिश्रम करना। I am labouring hard for great success in the examination. मैं परीक्षा में बहुत अच्छी सफलता के लिए बहुत कठिन श्रम कर रहा हूँ। I am labouring hard. यहाँ पर माय गाड़ी was labouring hard to climb up the steeps, great steeps.
And in those steeps what was daubed with patches of bright orange lichen. Lichen मिले, डॉब होना मतलब उसके छींटे होना। तो छींटे का अर्थ यहाँ नहीं है, यहाँ डॉब का मतलब होता है बहुत जगह ऐसा दिखाई देना। बीच बीच में ऐसे पैचेस थे, ऐसी जगहें थी जहाँ पर ब्राइट ऑरेंज लिचन दिखाई दे रहे थे। Big rocks, sported big rocks, बड़ी बड़ी चट्टानें थी। अब देखिए स्पोर्ट शब्द यूज किया, स्पोर्ट्स मतलब खेलकूद, एंड टू स्पोर्ट मतलब खेलकूद से कुछ संबंध नहीं है। अब I am sporting a white shirt right now, मैं सफ़ेद शर्ट पहना हुआ हूँ, इसका खेलकूद से कोई संबंध नहीं है। He sporting a very nice goggle, वो बहुत शानदार चश्मा पहना हुआ है। तो स्पोर्ट शब्द का उपयोग यहाँ देखिए। सो स्पोर्टिंग यहाँ पर बोल रहा है स्पोर्टेड बिग रॉक्स, मतलब बीच बीच में बहुत सारे चट्टान दिखाई दे रहे थे, बड़े बड़े चट्टान, और डॉब्ड विथ पैचेस, और उसके साथ ही साथ कुछ जगहों पर कई जगह लिचन दिखाई दे रहा था, पैचेस ऑफ लिचन। पैच मतलब टुकड़ों में, खंडों में, कई खंडों में अलग अलग, ऐसा लगातार उसका लंबा आ, वो लिचन का वो नहीं दिख रहा था, टुकड़ों टुकड़ों में दिख रहा था, और साथ में बड़ी बड़ी चट्टानें, और टर्न्स भी बहुत शार्प हो गए थे, बहुत स्टीप भी हो गए थे, बम्पी भी हो गए थे, मतलब कठिनाइयाँ बढ़ती ही जा रही थीं, लेकिन हमारा साहस भी बढ़ता ही जा रहा था। Beneath the rocks, hunks of snow clung on it in the near permanent shade. Beneath the rock, beneath माने नीचे, beneath the table. अब अंडर द टेबल और बीनीथ द टेबल में क्या अंतर है? My book is kept under the table and my book is kept beneath the table में क्या अंतर आप समझेंगे? अंडर द टेबल मतलब टेबल का जो टॉप है उसके नीचे कहीं पर किताब रखी है, और बीनीथ द टेबल मतलब पूरी टेबल के नीचे जो चीज रखी है उसे बीनीथ बोलेंगे। बीनीथ द टेबल यानी पूरा नीचे होना। तो यहाँ बीनीथ द रॉक्स, इन चट्टानों के नीचे क्या था? इन चट्टानों के नीचे beneath the rocks hunks with of snow clung on in the near permanent shade. Snow का जो टुकड़े थे वो उससे चिपक गए थे। Clung on, to cling on मतलब लटक जाना। Don't cling on to me for this, मेरे पे मत लटको इस काम के लिए।
तो क्लिंग का उपयोग देखिए, don't cling on to me for this work, इस काम के लिए मेरे पे मत लटको, अर्थात मुझसे उम्मीद मत करो कि मैं ये काम करूँगा। He clung on to me to go to Bombay, फिर मेरे ऊपर लटक गया वो बम्बई जाने के लिए, अर्थात जैसे जैसा मैं जाऊंगा वैसा वैसा मेरे साथ चलने की योजना बनाने लगा। तो यहाँ पर जो स्नो था वो चट्टानों पे लटक गए थे, अटक गए थे। Hung, hunks of snow clung on in the near permanent shade, और अपना चिन्ह छोड़ दिए थे एक तरीके से नियर परमानेंट। अब देखिए परमानेंट नहीं बोल रहा, नियर परमानेंट मतलब लगभग स्थायी चिन्ह वहां छोड़ दिया था उन्होंने। I felt the pressure building up in my ears. अब हम इतनी ऊंचाइयों पे आ गए थे कि अब मेरे आंखों में, कान में प्रेशर पड़ने लगा, दबाव पड़ने लगा। ऊंचाई का कान के दबाव से क्या संबंध है? जैसे जैसे हम ऊंचा जाते हैं एयर प्रेशर बढ़ता है। आप में से जिन लोगों ने एरोप्लेन में यात्रा की होगी या जो लोग बहुत ऊंचाइयों पे गए होंगे, बद्रीनाथ केदारनाथ की यात्रा, तो वहाँ जाते हुए आपने महसूस किया होगा आपके कानों में दर्द, और कई बार कान में टूटने की आवाज़ आती है। ये क्यों होता है? हवा का दबाव। तो अब यहाँ लेखक कहते हैं कि as we moved up further I felt the pressure building up in my ear. Build होना, बनना, बिल्डिंग मतलब भवन। यहाँ बिल्ड से बना बिल्डिंग, तो भवन से यहाँ कोई ताल्लुकात नहीं है। बिल्डिंग अप मतलब बढ़ता हुआ, प्रेशर दबाव मैंने अपने कानों पे महसूस किया। हेल्ड my nose, अपने नाक को पकड़ा क्योंकि नाक से आ, नाक में सर्दी जैसा लगने लगा। Snorted and cleared them, snort करना मतलब छींकना, नाक की सफाई, नाक को ऐसा पकड़ के जब हम जोर से हवा छोड़ने की कोशिश करते हैं तो छींकना भी नहीं बल्कि एक तरीके से आवाज़ निकालना, ताकत लगाना नाक के अंदर। तो ऐसा ताकत लगा मैंने क्लियर किया अपनी नाक को। क्यों? क्योंकि सर्दी हो रही थी अब।